नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चेनल में दोस्तों आज जिस पत्ते के बारे में हम आपको बताने वाले हैं उस पत्ते का नाम है पत्थर चिट्टा अब इस बात से कोई फरंग नहीं पड़ता कि आप इसे पत्थर चिट्टा के नाम से जानते हैं कई जगों पर तो इसे ब्रह्म पत्री के रूप में भी जानते हैं पर्ण पुठी के नाम से भी जानते हैं पाशान भेत के रूप में भी लोग इसे पिचानते हैं और अगर बात करें medical science की तो medical science में इसका नाम होता है bryophyllum pinatum जी हां दोस्तों पत्तर चिट्टा के पोधे में ऐसे ओशिदिये गुण विद्यमान होते हैं जिसके कारण ये बहुत सारे health benefits के साथ हमारे जीवन में आता है दोस्तों ये दो प्रकार से हमारे शरीर को फाइदा पोचाता है एक होता है आंतरीक रूप से और एक होता है भारी रूप से है तो सबसे पहले बात करें कि भारी रूप से ये किस किस प्रकार हमारी सेहत के लिए फाइदे मन होता है तो भारी रूप से अगर इसका प्रियोग देखा जाए तो अगर मान लीजे कहीं आपके इसकेन पर खून निकल रहा है और उस खून का रिसा वहां पर हो रहा है तो उस घाओ को भढ़ने के लिए इस पत्ते का प्रियोग किया जा सकता है इसके अलावा अगर आपके चरीर के किसी हंग पर फोड़े पुण्सी और जलने की समस्या हो रही है तो उन सबी समस्याओं को भी यह पत्ता आराम से समाप्त कर सकता है तो यह तो भी बाहरी रूप से किस प्रकार से यह पत्ता आपकी हैल्प करता है उसके बारे में अब बात करते हैं आंतरीक रूप से यह कितना फाइदे मन माना जाता है और दोस्तों यकिन मानिए आंतरीक रूप से ही इस पत्थे को सबसे ज़्यादा फाइदे मन माना जाता है और इस पत्थे का सबसे ज़्यादा प्रियोग जिस चीच के लिए किया जाता है वो पत्तरी और मुत्र समंदिस समस्याओं से राहत प्रजान करने के लिए जी हां दोस्तों पत्तर चिटा के और क्या-क्या फाइदे हैं चलिए अब जानते आगे पहले इसके आंत्रीक फाइदे बताने से पहले इसके स्वरुक के बारे में आपको थोड़ा बता देते हैं ये पत्ता आखिर हिकिस प्रकार का होता है क्या होता है तो दोस्तों पत्तर चिटा का पत्ता अगर इसके टेस्ट की जातक बात करें तो खाने में थोड़ा खटा और नमकीन सा होता है और खाने में इसका टेश्ट लगबग स्वादिश्ट ही होता है अब बहुत सारे लोग ये जानना चाते हैं कि अगर ये पत्ता इतना फाइदे मंद होता है तो इसको उगाने का क्या तरीका है तो दोस्तो आप कहीं से भी पत्तर चित्ता का केवल एक पत्ता आराम से लेकर आ जाएं और फिर उस पत्ते को लेने के बाद आप किसी भी प्रकार की जमीन में उस पत्ते को अगर गार देंगे तो वहीं पर इसका पोदा अपने आप उग जाएगा जी हां दोस्तों ये एकदम सच है इसका बस आपको एक पत्ता लाना है उसके बार ये आप कहीं भी अपने घर्म के अंदर भी प्लांट में उगा सकते हैं अब बात करते हैं कि इसके जो मेन फाइदे हैं वो काई में तो दोस्तों पत्री के लिए इसका सबसे विशेश फाइदा माना जाता है पत्री को खतम करने के लिए दोस्तो पत्री की समस्या में इसको किसी ओशिदी से कम नहीं समझाता है और पत्री से जितने भी पेशेंट परेशान है वो इसका सिवन अवश्ची करें इससे पत्री की समस्या मूल रूप से समाप्त हो जाएगी अब बात आती है कि इसका प्रियोक किस प्रकार करना चाहिए तो उसके बारे में मैं आपको थोड़ी जानकरी दे देता हूँ तो दोस्तो इसका इस्तमाल करने के लिए आपको पत्तर चिटा के लगबग दो पत्ते तोड़ने हैं उसके बाद उसे अच्छी तरीके से पानी से साफ कर लेना है ताकि उसके पत्तों के उपर जो जमी धूल मिट्टी होती है वो साफ हो जाए अच्छी तरीके से उसके बाद आपको सवेरे के समय ये टाइमिंग आप जरूर ध्यान दे दोस्तों रात के समय आपको इस्तमाल नहीं करना आपको सुबे के समय हलके गरम गुन-गुने पैनी के साथ आपको इसका सेवन करना है अगर आप इसका सेवन करते हैं तो पत्री धीरे धीरे आपके अं जिस तरह से हम इसका प्रियोग कर सकते हैं और इसका सेवन कर सकते हैं तो इसका दूसरा तरीका भी है आप चाहे तो इसके पत्तों को चबा चबा कर भी खा सकते हैं अगर आप पानी के साथ इसका सेवन नहीं कर सकते हैं तो आप पत्तों को चबा चबा कर खा सकते हैं या फिर कुछ अन्य फायदों के बारे में भी हम आपको थोड़ी जानकारी दे देते हैं दोस्तों पत्तर चिटा के रसमें आप सोट का चूर्ण मिला कर इसका सेवन करें इससे पेट में होने वाले दर्द से भी आपको आसानी से राहत मिल सकती है इसके अलावा पित्ताशे की पत्री में पत्तर चिटा बहुती ज़्यादा फायदे मंद होता है अजवाइन के 10 पत्ते और पत्तर चिटा के 10 पत्ते पीसकर लगूदी बना लें इसमें एक चमच गोकरू या आपको आसानी से बजार में मिल जाएगा इसको मिलाकर सुबह सुबह खाली पेट लगाता तीन दिनों तक सेवन करने से करते रहें इसके बाद इसके सेवन से आपको अगर दस और उल्टी की समस्या होती है तो बिल्कुल भी चिंता ना करें इसके सेवन से यह दस्त और उल्टी की समस्या को जड़ से समाप्त कर देगा तो दोस्तों यह थी पत्तर चिटा की विशेश जानकारी जिसमें हमने आपको बता है कि किस प्रकार यह पत्तरी का जड़ से सफाया कर देता है और पत्तरी के अलावा भी यह और किस-किस रूपों में काम आ सकता है तो उमिद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भुलें और एसी ही रोज नई वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरू दबाए क्योंकि इस चैनल में हम आपके लिए एसी ही इंपोर्टेंट वीडियो रोज लेकर आते रहते हैं तब तक के लिए धन्यवाद